हेलो एवरीवन, मेरा नाम है हर्षित, स्वागत है आपका मेरे चैनल harshit unboxing में। आज की इस वीडियो में मैं unboxing and review करने वाला हूं Xiaomi company की तरफ से आने वाली Mi two in one U S B cable. Basically इसका यूज़ ये होता है कि जैसे आपके पास दो फ़ोन है, एक माइक्रो यूएसबी पोर्ट है एक में, एक में यूएसबी टाइप सी पोर्ट है, तो ऐसे में आपको अलग अलग चार्जर केबल्स कैरी करके ले जानी पड़ती है अगर आप कहीं भी जाते हैं। तो ये जो M I U S B two in one cable है, इसमें क्या होता है कि आपको U S B port and micro U S B port दोनों पोर्ट एक ही केबल में आपको देखने को मिल जाते हैं। मैं आपको दिखा रहा हूँ, इस तरीके का कुछ होता है ये, ठीक है। तो इसकी हम करेंगे आज की इस वीडियो में unboxing and review and इसकी प्राइस क्या है, इसकी स्पेसिफिकेशन क्या है, क्या आपको ये खरीदनी चाहिए कि नहीं, फुल डिटेल आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखते रहना, इसके बिल्कुल भी मत करना। लेकिन पहली बार आ रही है अगर चैनल पर तो सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करिए, क्योंकि इस चैनल पर unboxing and review videos आती रहती हैं। इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया। तो चलिए शुरू करते हैं।
गाइस ये हमें कुछ इस तरीके का बॉक्स Xiaomi की तरफ से देखने को मिलता है। ये आप देख सकते हैं, ये इस केबल की फोटो लगी हुई है। ये सिर्फ और सिर्फ वाइट कलर में आती है, जो थर्टी सेंटीमीटर वाली है, और एक हंड्रेड सेंटीमीटर वाली और आती है, इसकी लंबाई बड़ी होती है, वो आपको ब्लैक कलर में भी देखने को मिल जाती है। उसके अलावा ऊपर की बात करें, यहाँ पर Xiaomi का लोगो है, M I two in one U S B cable लिखा हुआ है, और micro U S B to type C, micro U S B port and type C port दोनों आपको इसमें देखने को मिल जाते हैं। साथ ही साथ क्विक चार्ज सपोर्ट भी आपको इसमें देखने को मिल जाता है। थर्टी सेंटीमीटर लॉन्ग है ये, एक हंड्रेड सेंटीमीटर वाली भी आती है, वो भी आप परचेज करना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और ये फास्ट डाटा ट्रांसफ़र, मतलब आप जैसे कि लैपटॉप पीसी में अगर डाटा ट्रांसफ़र करेंगे इसका यूज़ करके तो फास्ट सपोर्ट करता है, ये आपका काफ़ी जल्दी डाटा ट्रांसफ़र हो जाएगा। उसके बाद लेफ्ट साइड की बात करें तो M I two in one U S B cable यहाँ पर हमें देखने को मिल जाता है। बैक साइड की बात करें तो यहाँ पर कब मैन्युफैक्चर हुई, किस कंट्री में हुई, ये हमें पूरी डिटेल इसमें देखने को मिल जाती है। चलिए अब हम इसको ओपन कर लेते हैं। तो पहले मैं इसको ओपन कर चुका हूँ, मैं आपको दिखा रहा हूँ। अनबॉक्सिंग कुछ खास नहीं मिलती है, ये हमें डब्बा मिलता है और उसके अंदर हमें नॉर्मली ये एक केबल देखने को मिल जाती है। उसके अलावा हमें बॉक्स में और कुछ भी देखने को नहीं मिलता है। अब इसके हम थोड़े सिनेमेटिक शॉट्स आपको दिखा देते हैं कैसी ये केबल दिखने में है।
सो गाइस, unboxing तो आपने देख ली इस केबल की। अब बात करते हैं इस केबल की कुछ स्पेसिफिकेशन की एंड साथ ही रिव्यू की कि क्या आपको ये खरीदनी चाहिए कि नहीं एंड इसके प्राइस की। तो सबसे पहले जो मेरे पास ये केबल है, इसकी लेंथ की बात करें तो थर्टी सेंटीमीटर इसकी लेंथ है एंड इसकी price one seventy nine rupees है। उसके अलावा ये मैंने पर्सनली पावर बैंक के लिए परचेज की थी, ठीक है, पावर बैंक से फ़ोन चार्ज करने के लिए। इसकी हाइट सिर्फ थर्टी सेंटीमीटर है, बट अगर आपको और लंबी चाहिए तो आप वो भी खरीद सकते हैं। एक हंड्रेड सेंटीमीटर की और आती है सेम इसी मॉडल में, उसका प्राइस है टू सिक्सटी एट रुपीज़, ठीक है। अगर आप बाई करना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दी गई है, आप परचेज कर सकते हैं। और इसके स्पेसिफिकेशंस की बात करें तो ये फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करती है, टू एम्पियर तक फास्ट चार्ज ये केबल कर सकती है आपके फ़ोन को। उसके अलावा ये व्हाइट कलर में आपको देखने को मिल जाती है, बट जो हंड्रेड सेंटीमीटर आती है वो व्हाइट एंड ब्लैक दोनों कलर में आपको देखने को मिल जाती है। अगर इसके बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो बिल्ड क्वालिटी इसकी काफ़ी अच्छी है, बिल्कुल ये टूटेगी नहीं, मतलब इसके ऊपर से कुछ कवरिंग वगैरह और करके रखी है। एंड साथ ही साथ ये तो मैंने आपको दिखाई दिया, इसमें micro U S B and U S B type C दोनों पोर्ट्स हमें देखने को मिल जाते हैं। एंड ये इस तरीके से ज्वाइन है, ये भी काफ़ी मजबूत है, आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। और इसमें आपको U S B two point zero type A input port देखने को मिल जाता है और साथ ही साथ micro U S B and U S B type C output port देखने को मिल जाते हैं। और अगर इसके वारंटी की बात करें तो इसमें आपको सिक्स मंथ की वारंटी भी देखने को मिल जाती है। अगर इसके रिव्यू की बात करें तो पर्सनली मैं इसको काफ़ी टाइम से यूज कर रहा हूँ, आज तक मेरे को इसमें कोई भी दिक्कत नहीं आई है। एंड ये काफ़ी अच्छे से फ़ोन चार्ज कर देती है, फास्ट चार्जिंग भी सपोर्ट करती है एंड काफ़ी अच्छी इसकी बिल्ड क्वालिटी, तो कभी आप इसको तोड़ नहीं पाएंगे ज़िंदगी में, कितना भी भयानक तरीके से यूज करें लेकिन टूटेगी नहीं, बहुत ही मजबूत है। तो ये थी आज की वीडियो, I hope आपको पसंद आई होगी। बाई करना चाहते हैं तो परचेस कर सकते हैं, लिंक सबकी डिस्क्रिप्शन में दी गई है। आज की इस वीडियो में इतना ही, अगर पसंद आई हो तो लाइक करके जाना, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब। मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।